Hello friends, welcome back. कैसे हैं आप सब? तो यस, टॉपिक है आज का हमारा ANXIETY and DEPRESSION। एक ऐसी सिचुएशन जिसमें पता ही नहीं चलता कि हम कब पहुंच गए हैं। बस रहता है तो बस गुस्सा, अकेलापन, रोने का मन करता है, कभी दुखी हुए, कब दुखी हुए, क्यों दुखी हुए पता ही नहीं चलता। किसी से बात नहीं करते हैं, सारा दिन बस उदास रहते हैं। और हर वो चीज़ जो हमें बस सोचने पर मजबूर करती है, सोचते रहना, वो जो कि रेलिवेंट है ही नहीं, जो हुआ ही नहीं, शायद होगा भी नहीं। बस किसी की बोली हुई बात या किसी के एक्शन पर कमेंट, खुद ही खुद अपने आप से रिएक्ट करते रहते हैं हम, वो भी सिर्फ मन ही मन में। <laughs> उसने ऐसा क्यों बोला, कैसे बोल दिया उसने, क्यों बोला उसने ऐसा, उसने ये नहीं बोला होता, ये नहीं किया होता, शायद वो कभी ऐसा करता नहीं। बस यही दिमाग में चलता रहता है, मुझे ये करना चाहिए था, मुझे ऐसे रिएक्ट करना चाहिए था, ये होता या फिर वो। उस एक बात पर ना जाने कितने ही विचार हमारे दिमाग में चलने लगते हैं। और हद तो तब हो जाती है ना जब कोई होता भी नहीं है और हम खुद से ही सारी बातें कर लेते हैं। मैं तो हूँ ही, सामने वाला भी मैं ही हूँ, दोनों किरदार खुद ही निभाती रहती हूँ। बस यही एक सिचुएशन होती है जब हम फेस करते हैं उस ANXIETY और DEPRESSION को जो हमें खुद से दूर ले आई है और हम कुछ और ही बन जाते हैं, जो हमें तोड़ चुकी हैं सारे सपनों को, खुशियों को, और हमारे साथ हमारे जो लव्ड वंस हैं उनको भी। सारे सपने ख़त्म हो चुके हैं। तो चलो क्यों ना आज इसे ही ख़त्म कर दिया जाए। मैं डॉक्टर तो नहीं हूँ, लेकिन हाँ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। Maybe this will help to someone. अगर कोई एक भी इस प्रॉब्लम से बाहर आए तो मैं सक्सेसफुल हो जाऊँगी, लेकिन आपको मेरा साथ देना होगा। तो सबसे पहले खुद से ही एक प्रॉमिस करें कि आपको ये करना है, बस अब बहुत हुआ, मुझे निकलना है इन सबसे, जीनी है अपनी लाइफ, हंसना है फिर से, मुस्कुराना है और बच्चे बन जाना है। ये मेरी लाइफ है, ना कि किसी और की। इसे कंट्रोल करूँगी तो मैं खुद ही इसको कंट्रोल करूँगी। और सच बताऊँ, जब तक हम खुद नहीं चाहेंगे ना, हम इन चीज़ों से बाहर निकल ही नहीं सकते। मैं तो क्या, कोई भी आपकी हेल्प नहीं कर सकता।
सेम मेरे साथ भी था। जब तक मैंने इनसे नहीं निकलना चाहा, पता नहीं कितने साल मैंने इसी में लगा दिए। बट हाँ, आज मैं बाहर हूँ और सच बताती हूँ, खुद से ही इन चीज़ों से बाहर आई हूँ और इसलिए मन करता है कि आपके साथ भी ये शेयर करूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी मेरी प्रॉब्लम एक जैसी ही है। हो सकता है हमारी लाइफ के किरदार है वो चेंज हो जाए, सिचुएशन लेकिन एक जैसी ही रहती है। <laughs> DEPRESSION और ANXIETY बहुत आसान होता है इससे निकलना, पता है आपको? बस एक प्रॉमिस करना होता है खुद से, स्ट्रोंग बनाना है और डन। यस, सच में बिलीव कीजिए, बिलीव कीजिए मेरा। तो बस खुद से प्यार करना है, खुद को देखना है मिरर में, उठना है और अपनी काबिलियत को पहचानना है और बोलना है यस मैं ये कर सकती हूँ और मैं ये करूँगी। यस, बस इतना ही बोलना है। ज़रूरी नहीं है कि आप ऑफिस जाएं, नौकरी करें ताकि आप अपनी काबिलियत साबित कर सकें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत सी मॉम्स हैं, औरतें हैं जो सिर्फ इसलिए DEPRESSION में चली गई हैं कि वो जॉब नहीं करती, या मेरी जैसे मॉम्स जो जॉब करती थी, जॉब छोड़ चुकी हैं और उस DEPRESSION से बाहर नहीं आ रही हैं। और ये पता है क्यों होता है? क्योंकि उन्हें बताया जाता है कि सिर्फ घर का काम करना है और बच्चों को संभालना है तुम्हें, ये घर की चार दीवारी ही है तुम्हारे लिए, उनके लिए और कुछ नहीं है। लेकिन एक दिन उस घर के काम और बच्चों को छोड़ दो, शाम तक आपकी वैल्यू आपको भी पता चल जाएगी। I know आपको खुद को नहीं पता होगी आपकी वैल्यू, और जो ये ऐसा बोलते हैं उनको तो पता चल ही जाना है, लेकिन हमें क्यों बताना है किस-, किसी को? खुद की वैल्यू खुद ही करनी है और दूसरे तो अपने आप करने ही लग जाएंगे। तो एक दिन भी अगर आपने काम छोड़ दिया ना, तो शाम को आपको बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आप सारा दिन क्या करती हैं। And you know most interesting बात क्या है इसमें कि ये सब बोलने में आदमी तो खैर बोलते ही हैं, लेकिन औरतें भी बहुत बोलती हैं इसमें, जो खुद नौकरी करती हैं और अपने बाकी घर की औरतों पर एक एहसान करती हैं कि जैसे सबका बोझ उसी ने उठा रखा है, सारी दुनिया का काम बस वही करती हैं, घर पे रहने वाला तो कुछ करता ही नहीं है, है ना? मज़े की बात। <laughs> तो चलिए कोई नहीं। तो my dear friends, अगर आप वर्किंग हैं या घर पे रहते हैं, You are amazing. अपनी वैल्यू को पहचानो, किसी को भी उसे कम मत करने दो, लेकिन जताओ भी मत, ना किसी को हर्ट करो। खुद से प्रॉमिस करो, क्योंकि यही एक बात है जो आपको दूसरों से अलग बनाती है। आपको कभी भी रिग्रेट नहीं होने देगा कि आपने किसी के साथ बुरा किया है। सबके साथ अच्छा करते जाओ और बस यही कि ये मेरी पहचान है। मैं दूसरों को हर्ट भी नहीं करती और किसी को जताती भी नहीं हूँ कि मैंने क्या किया है। जब आप नहीं होंगे, आपकी वैल्यू उसको टाइम के साथ ज़रूर पता चलेगी। प्रॉमिस मी, बिलीव कीजिए, ऐसा होता है। सारा अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और पता है आपको, सबसे ज़्यादा चोट हमें तभी लगती है जब हम औरों के लिए करते हैं। औरों के लिए भी नहीं, अपनों के लिए करते हैं, जिनको हम अपना मानते हैं उनके लिए करते हैं, और बदले में thank you तो बहुत दूर है, रिस्पेक्ट भी नहीं मिलती। और ऊपर से सुनने को क्या मिलता है कि किया ही क्या है तुमने हमारे लिए, है ना? ऐसा ही है ना? नहीं है तो सोच के देखो, क्या सिचुएशन आपकी और मेरी सेम नहीं है? यही सिचुएशन है सभी की। और शायद इसी सिचुएशन की वजह से, इन सब वर्डों की वजह से हम इस ANXIETY and DEPRESSION में हैं। तो फ्रेंड्स, इन वर्ड को, जो दूसरों के ऐसे वर्ड जो हमें तोड़ देते हैं, छोड़ दो नहीं। It's time to wake up. ऐसे लोगों से दूर हो जाओ। हाँ, पॉसिबल नहीं है तो बस इतना रिश्ता रखो कि जी नमस्ते, अच्छे हो, बढ़िया हो, कैसी लाइफ चल रही है, अच्छी चल रही है, बहुत अच्छा, सब मज़े में, बस इतना ही रिश्ता रखो उनसे। अपनी लाइफ का पार्ट मत बनाओ। रिश्ता भी रखो, हेल्प भी रखो जब ज़रूरत हो, ताकि खुद को रिग्रेशन ना हो कभी भी कि आपने कुछ नहीं किया। उस सिचुएशन में खुद को डालना ही नहीं है। I know बहुत सारे रिश्ते होते हैं जिनको हम नहीं छोड़ सकते, और इसीलिए कह रही हूँ, बस उनसे सिर्फ इतना ही रखो, हेल्प करते रहो, काम आओ, सब कुछ है, बट अपनी लाइफ का पार्ट मत बनाओ उन्हें। फील करो कि आप उनके लिए हो ही नहीं, जैसे वो आपके लिए है ही नहीं, ऐसा करो। और हाँ, उन पर तरस ज़रूर खाना, क्योंकि वो खुद एक मानसिकता के शिकार हैं, जहाँ वो कुछ नहीं है, लेकिन उनके हिसाब से वो दुनिया के सबसे अच्छे लोग हैं। कोई बात नहीं, रहने दो गलतफहमी में, अच्छा है, खुश तो हैं वो, हमें क्या करना है। <laughs> तो उनको ऐसे ही खुश रहने दो। तो इन सबसे निकलने का एक ही मंत्र है, think about yourself, your mental health, आपकी जो दिमागी हालत है and your loved ones, your baby, your hubby, your mom dad. एक बार अपनी सिचुएशन को देखो कि आप कहाँ पर आ गए हो और ये सिचुएशन आपके अपनों को कितना इफ़ेक्ट कर रही है, इसको ज़रूर देखो। आपको इस हालत से I am sure जब तक इन सब चीज़ों को जब आप देखोगे तो आप खुद ही इन सबसे निकलना चाहोगे। प्रॉब्लम ये होती है कि हमें सिर्फ हम दिखते हैं और वो बंदा हमें दिखता है जिसकी कोई वैल्यू ही नहीं होनी चाहिए हमारी लाइफ में, लेकिन हम उसको इतनी वैल्यू दे देते हैं कि हमारे जो लव्ड वन हैं, जो हमारे अपने हैं रियल में, उनको तो हम कहीं पीछे छोड़ देते हैं और उन उस इंसान को तवज्जो देते हैं जो कहीं मैटर ही नहीं करता हमारी लाइफ में। तो फ्रेंड्स, उन लोगों को उनकी सिचुएशन पर छोड़ दो, वो जिस सिचुएशन में होंगे उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप मत उठाओ। आप खुद ही दूर करोगे अपनी इस प्रॉब्लम को। ऐसे लोगों को अपनी लाइफ में तो रखो, लेकिन उनको अहमियत मत रखो दो, क्योंकि रिश्ते हैं, निभाने हैं, बस निभाने हैं, ठीक है। I think आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कह रही हूँ। खुद को बोलो कि बस अब और नहीं, मैं मेरी लाइफ का बॉस हूँ, कोई और नहीं है। कोई और मुझे क्यों हंसाएगा, क्यों रुलाएगा, क्यों मुझे कहीं इस सिचुएशन में डालेगा कि जहाँ से मैं बाहर ही नहीं आ सकती। लाइफ बहुत सुंदर है, मुझे बहुत कुछ करना है, ऐसे बैठे नहीं रहना। जब भी मन में कुछ भी नेगेटिव आए तो बोलो बस अब और नहीं। यस, ये चार वर्ड और आपकी दुनिया बदल जाएगी सच में। और एक एनर्जी के साथ उठें, रेडी हो, स्माइल लाएँ फेस पर और वो करें जो आपका मन करता है। I hope आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रही होगी। कोई भी हेल्पफुल रहा हो कोई भी एक पॉइंट, तो अपने थॉट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मैंने अपने विचार शेयर किए हैं। जब मैंने सोचा कि नहीं अब और नहीं, मेरी लाइफ का रिमोट तो मेरे ही हाथ में होगा, मुझे मुश्किल नहीं हुआ इससे बाहर निकलने में और आपको भी नहीं होगा। बस खड़े हो जाइए और बोलिए बस अब और नहीं, मेरी लाइफ है, मेरी लाइफ का रिमोट मेरे हाथ में है, मेरी खुशियाँ मैं तय करूँगी, कोई और नहीं। उम्मीद करती हूँ कि ये आज का मेरा एक्सपीरियंस शायद आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हेल्प करे।
हेल्प करे तो ज़रूर बताइएगा। और अगर आप कुछ ऐसा ही मुझसे और चाहते हैं, कोई वीडियो शेयर करना या कुछ और आपकी प्रॉब्लम है तो आप बताइएगा। I know same problem मेरे साथ भी रही होगी। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो तो हेल्पफुल रही है और आप भी मेरी हेल्प करेंगे कुछ और नए टॉपिक पे आप लोगों के साथ मेरा एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करना। तो चलिए उठिए, स्माइल कीजिए, निकलिए इस चीज़ से बाहर और मेरे साथ शेयर कीजिए अपना एक्सपीरियंस। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। बाय बाय। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।